पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटी हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखें वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन फॉजी कमांडोस अकेले में थे दुश्मन सैनिकों ने घिर्पे पत्थरों की आज लेकर फॉजी यूनिट पर धवा भोल दिया कबिर बेस कार्ण स्कॉर्ट थ्री का भारतिय शेंत्र घुसपाटियों से सामना हुआ रिपेट स्कॉर्ट थ्री का दुश्मनों से सामना हुआ लेटनेंट सिंकी पिट्रूल थ्री टीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलं से गिरे पत्थर और चट्टा और थे अंधेरा चा गया छे गंटे बाद जब लेटनेंट सिंकी आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी एहमद, धिलो, रवी फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारतीय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी, भाहिचारे और भारत के लिए फौजी ये बिन्दा में आए बारत के लिए नहीं है खब हुआ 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 जुट करते है अजय कर रभल कर दो कर दो सकारे रहाँ प्रशददे बॉर्फ पर आसे हुआए ज्लाकर नहीं से हुआए है जहां एक उस पैठिया होता है वहां ओर ही वोते आप आप रही वोते चैनल लूगा प्रपरल तुम कहां हो मैं अपनी टीम को ढूल लूँगा और फिर हम इंब विभुदा लोगों को वापस घर भेज़ देंगे अभी तक मेरे फौजीयों का कुछ अता पता नहीं और घुस पैठी है यह यहां क्या कर रहे है प्याद थर सकतार है यह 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 यहां यह यह बहल यह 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 यगाद यूद मैंने जितना सोचा था हालात उससे कहीं ज्यादा बुरे हैं तो हो जाए यह को यहां बॉडर पे ठोल तुना है तुम कायरों ने मेरे आदमियों को कहां छिपा रखा है कर दो लुडर्पर पे तुम का रखा है पाईरों, तुम हमेशा तो नहीं भाग सकते